Hello friends, welcome back to my channel. तो आज मैं आपको एकदम जो है छोटे साइज़ के सूट fittings बताऊंगी, साथ ही इसमें एप्लिक लगाना भी बताऊंगी, एप्लिक कैसे लगेगा ये मैं बहुत इजी तरीका बताने वाली हूँ। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक भी दे दीजिएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसको कट कर लिया है और ये जो है इसकी लेंथ 23 इंच है और इसका चेस्ट एकदम 21 इंच, एकदम छोटे बच्चे का है। तो मैंने कट कर लिया है इसको। अब मैं इसकी stitching दिखाऊंगी। कटिंग की मेरी बहुत सारी वीडियोस अपलोड की है पहले, तो आप लोग जाकर देख सकते हैं। और देखिए मैं इसमें एप्लिक लगाऊंगी तो एकदम इसके मिडिल में लगाऊंगी और यहाँ पर मैंने एक पिन से इसको अटैच कर लिया है ताकि ये इधर से उधर ना हो। और एकदम साइड साइड में जो है एप्लिक के साइड साइड में हमें स्टिच करना है। जैसे इसका शेप है सेम उसी के अकॉर्डिंग हमें इससे स्टिच करते जाना है ताकि ये जो है एकदम अच्छे से सेट हो जाए। और फ्रेंड्स, आप लोग ज़रूर सोच रहे होंगे कि ऐसा कौन सा ड्रेस बनने जा रहा है। तो ये मैं एक जो है डांसिंग स्कूल का यूनिफॉर्म बनाने जा रही हूँ, जिसके मुझे बहुत सारे ऑर्डर्स मिले हैं। 16 जो है सूट बनाने हैं मुझे और सेम जो है इसी प्रोसेस से और ऐसा ही एप्लिक सब में लगने वाला है। तो मैं लास्ट में आपको दिखाऊंगी कि मैंने टोटल 16 कंप्लीट कर लिए हैं, सारे ही मैं दिखाऊंगी आपको। तो ये सारे ही जो डिफरेंट डिफरेंट साइज़ के हैं, तो इसलिए मैं नहीं दिखाई क्योंकि आप लोग बोर हो जाएंगे सेम चीज़ देख के। तो देखिए, आपको जब भी एप्लिक लगाना हो यूनिफॉर्म में, किसी भी स्कूल ड्रेस में, तो आप लोग इसी तरह से इसको लगा सकते हैं। देखिए एकदम साइड साइड में हमें स्टिच करते जाना है ताकि इसकी फिनिशिंग बहुत अच्छी लगे और ऐसा लगे कि ये पहले से ही सेट है। तो फ्रेंड्स, आज मैं लगभग 3 दिनों बाद वीडियोस अपलोड कर रही हूँ क्योंकि मैं थोड़ा बिज़ी थी इन सब ड्रेस को रेडी करने के लिए। लेकिन अब से वीडियो पूरी रेगुलर आएगी, आप लोग प्लीज़ देखना मत भूलिएगा ठीक 5:30 बजे। और चैनल को जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर लीजिए। तो देखिए मैंने एकदम सेट कर लिया इसके मिडिल में। अब जो है फ्रेंड्स, ये बहुत छोटे बच्चे का है तो fittings अच्छी आए इसके लिए मैं 2 प्लीट्स बनाऊंगी सामने। तो देखिए मैं ऊपर से 6 इंच और नीचे से 6, यानी टोटल जो हमारा 12 इंच होगा, बस 6 इंच में हम लोग प्लीट्स बनाएंगे। तो प्लीट्स देखिए एकदम पतले से हमें चौड़े की तरफ बनाने होते हैं और लास्ट में भी हमें एकदम पतला इस तरह से फिनिशिंग देना है। देखिए आप लोग ये चाहे तो बड़े जो हम लोग बनाते हैं बड़े इंसान के, उसके सूट में भी इस तरह के जो है प्लीट्स दे सकते हैं, इससे फिट जो है fittings बहुत अच्छी होगी, लेकिन बहुतों को पसंद नहीं आता है। लेकिन अगर बच्चों के बना रहे हैं तो प्लीज़ आप लोग ऐसे ही कीजिएगा, इससे एकदम परफेक्ट फिनिशिंग आएगी और जो है fittings भी परफेक्ट आएगी। तो देखिए मैं दोनों साइड में जो इस तरह के प्लीट बना रही हूँ और सेम मेजरमेंट, ताकि दोनों प्लीट्स एक ही जगह पे रहे।
और ये देखिए कुछ इस तरह से इसका लुक आएगा। इसके बैक में भी हमें दो प्लीट्स बनाने हैं, लेकिन उससे पहले देखिए मैं इसके नेक को जो है, इसका राउंड नेक है और मैंने राउंड ही जो है इसकी पट्टी कट की है। और पाइपिंग कैसे लगाना है इसके लिए भी मैंने बहुत सारी वीडियोस बनाई हैं, तो आप लोग जाकर वो देख सकते हैं। डोरी के साथ, बिना डोरी के भी अच्छी पाइपिंग कैसे बनाना है, ये सारे ही मैंने बताया है। तो यहाँ देखिए मैं सिंपल पट्टी ऐड कर रही हूँ, सामने की तरफ पट्टी बैठाकर स्टिच कर लिया है। और अब छोटे छोटे कट लगा दूँगी ताकि ये जो है बहुत अच्छी फिनिशिंग आए इसके नेक की। बस अभी मुझे इसको इतना ही छोड़ना है। अब मैं देखिए इसकी इसका बैक है और बैक में भी मैं दो प्लीट्स लगा लूँगी सेम उसी मेजरमेंट के साथ, सिक्स टू ट्वेल्व। तो देखिए मैं इस तरह से प्लीट्स बना ले रही हूँ। ये जो है एकदम बच्ची का है, आप समझ ही सकते हैं इसके साइज़ से कि ट्वेंटी वन चेस्ट का है। तो देखिए मैंने प्लीट्स बना लिए हैं बैक में भी, और बैक का नेक बहुत छोटा है, ये हाई नेक होने वाला है। तो यहाँ भी मैं इसी तरह का पट्टी कट कर लूँगी और इसको स्टिच भी कर लूँगी। इसके बाद देखिए मैं छोटी छोटी कट भी लगा रही हूँ, जैसे कि हम लोगों ने फ्रंट में लगाया था। अब देखिए अब हमें दोनों की जो है शोल्डर ऐड करना है। ऐसे शोल्डर ऐड करने से जो है फिनिशिंग बहुत अच्छी आती है। तो दोनों को देखिए, दोनों का उल्टा साइड हमें रखना है और पट्टी के देखिए जॉइंट को एकदम एक जगह रखकर हमें शोल्डर को अटैच करना है। आप लोग हमेशा ऐसे ही शोल्डर अटैच कीजिएगा, इससे जो है शोल्डर की फिनिशिंग बहुत अच्छी आती है और लुक भी बहुत अच्छा लगता है देखने में। तो देखिए मैं डबल स्टिच भी कर ले रही हूँ। तो यहाँ देख सकते हैं हमारे शोल्डर एक तरफ की तो अटैच हो गई है, मैं सेम दूसरे तरफ की भी कर लूँगी। और इससे मैं देखिए थोड़ा एक्स्ट्रा कपड़ा है, मैं उसको कट करके निकाल ले रही हूँ। यहाँ भी मैं इसको ऐड कर लूँगी। मैंने दोनों शोल्डर ऐड कर लिया है। अब जो है हम पट्टी को अंदर की तरफ फोल्ड करते हुए ऊपर एकदम किनारे किनारे पे हमें एक सिलाई लगानी है, चाप सिलाई। देखिए कुछ इस तरह से, जैसा भी हमारा नेक क्यों ना हो, चाहे ये स्क्वायर हो या फिर कोई डिज़ाइन वाला हो, सेम इसी प्रोसेस से आपको करना है। जैसा नेक है वैसे करते हुए इसके ऊपर चाप सिलाई दे देना है ताकि नेक हमारा पूरी तरह से सेट हो जाए। और जो पट्टी बची हुई है उसको मैं बाद में फोल्ड करके हेम कर लूँगी। तो देखिए मैंने पूरे नेक में फ्रंट और बैक दोनों को ही जो है एक जैसा सिलाई लगा लिया है, देख सकते हैं इसकी फिनिशिंग आप। बाद में हमें हेम कर लेना है। अब जो है दोनों को उल्टा करके, हमारे फ्रंट और बैक को उल्टा करके अब हमें मेजरमेंट लेना है। तो फ्रेंड्स ये 21 इंच का है, 21 को अगर हम लोग हाफ करते हैं तो 11 यानी कि 22 हो रहा है, लेकिन हमें 11 पे सिलाई नहीं रखनी है, हमें डेढ़ इंच या दो इंच एक्स्ट्रा रखनी है। तो मैंने यहाँ पर 13 पे जो है सिलाई के लिए देखिए मैंने यहाँ पर चौक से ड्रॉ किया है। और जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा मार्जिन का हमें दोनों साइड में इक्वल इक्वली डिवाइड करना है। सेम देखिए मैं कमर का मेजरमेंट ले रही हूँ, तो कमर में भी जितना हम एक साइड में रखेंगे, मैंने दो इंच रखा है, सेम इस साइड में भी हमें दो इंच रखना है और हमारा कमर एकदम परफेक्ट आ जाएगा।
इस बाद कुछ इस तरह का शेप देना है। जो मैंने कट पॉइंट रखा है वो हमारे जो सूट में आप देख सकते हैं कटिंग पॉइंट रहता है, बस वहीं तक हमें इसको स्टिच करना है, बाकी का हिस्सा खुला हुआ रहेगा। तो देखिए इसकी सिलाई पूरी यहीं तक आती है, पूरे अंदर तक हम नहीं सिलाई लगाएंगे। जहाँ तक मैंने चौक से निशान बनाया सेम वहीं तक हमें सिलाई लगाती जानी है। बस देखिए इसके बाद फिर से मैं बैक आ जाऊंगी। एक साइड की हमारी stitching हो चुकी है, सेम मैं दूसरे साइड की भी जो है stitching वैसे ही कर लूँगी। आप लोग भी पहले चौक से निशान बना लीजिएगा, उसके बाद stitching कीजिएगा। इसके बाद बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा कपड़ा होने के कारण मैं साइड में इस तरह की छोटी छोटी कट लगा रही हूँ ताकि जो है एकदम साइड से कपड़ा ना मुड़े। और इसके बाद देखिए हमें इसका जो साइड कट है इसको इस तरह से डबल फोल्ड करके स्टिच करना है। तो फ्रेंड्स ये मैं अपने दूसरे मशीन में दिखा रही हूँ क्योंकि ये कपड़ा जो है थोड़ा सा स्टिचेबल टाइप का है तो उसमें उतनी अच्छी फिनिशिंग नहीं आ रही थी, इसलिए मैं यहाँ करके दिखा रही हूँ आप लोग को। तो देखिए बस कपड़े को हमें साइड वाले कपड़े को डबल फोल्ड करते जाना है, देखिए कुछ इस तरह से। और ये नीचे की तरफ थोड़ा चौड़ा और ऊपर की तरफ थोड़ा सा पतला हो जाता है। और मिडिल में देखिए हमें एक स्क्वायर का शेप देना है। और बस इसी तरह से इस साइड वाले भी जो है इसको भी हमें इस तरह से फोल्ड कर लेना है। तो बहुत आसान तरीका है ये कुर्ती बनाने का या फिर सूट बनाने का, तो आप लोग भी इसी तरह से ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और इसकी कटिंग कैसे करनी है ये भी आप मेरे चैनल पे जाके देख सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स की फिनिशिंग देखिए कितनी अच्छी आई है। और अब हम लोग इसके साइड साइड में एक और चाप सिलाई दे देंगे ताकि ये पूरी तरह से सेट हो जाए। तो देखिए एक साइड का तो कट हम लोगों ने रेडी कर लिया है, सेम दूसरे साइड में भी इसी तरह से हम लोग स्टिच कर लेंगे। तो यहाँ देखिए फ्रेंड्स मैंने दोनों साइड रेडी कर लिया है। अब मैं आपको इसका मेजरमेंट दिखाती हूँ। तो एकदम परफेक्ट ये 21 इंच का जो है सूट बन चुका है। अब इसके नीचे भी हमें इसको फोल्ड कर लेना है और स्टिच कर लेना है। ये देखिए फ्रेंड्स का फाइनल लुक। मैंने जो है इसमें स्लीव्स भी अटैच कर ली है और देखिए कितना सुंदर लग रहा है। इसका लोगो देखिए एकदम मिडिल में आया है और साथ ही मैंने नेक में भी जो है हेम भी कर लिया है। मैं इसका बैक आपको दिखाती हूँ, देख सकते हैं बैक में भी दो प्लेट्स है। ये देखिए फ्रेंड्स इतने सारे सूट मैंने बनाए और भी बहुत सारे हैं। तो फ्रेंड्स अगर video अच्छी लगी तो प्लीज़ एक लाइक, चैनल पर नया चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं कल ठीक साढ़े पाँच बजे, तब तक के लिए हर हर।